नमस्कार दोस्तों, GRY 2 India youtube channel में आपका स्वागत है। यह है फ्यूचर लर्निंग प्लेटफॉर्म। तो आज का अपना टेस्ट 20 नंबर। तो दोस्तों सेशन को स्टार्ट करते हैं। सेशन को स्टार्ट करने से पहले मैं ये चाहता हूँ कि चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलो दोस्तों सेशन को स्टार्ट करते हैं। और आज का सेक्शन का फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे 12 क्वेश्चन हम यहाँ पे करने वाले हैं। तो 15 मार्क्स की तैयारी के लिए प्रैक्टिस करते रहिए लगातार GRY 2 India youtube channel पर। तो चले दोस्तों, पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, उपरोक्त दूसरे पैराग्राफ में जितने भी ऑफिस शब्द हैं उन शब्द को घर में बदलना है और साइज 22 करनी है। तो देखिए ऑफिस शब्द, तो यहाँ पे रिप्लेस करने का ऑप्शन है, तो ऑफिस शब्द यहाँ पे कहीं पे भी हो सकता है। तो यहाँ पे इन्होंने फर्स्ट स्टार्टिंग में क्लिक करना है, रिप्लेस ऑप्शन में जाना है और यहाँ पे ऑफिस लिखना है। आराम से ऑफिस को लिखें, ऑफिस, और यहाँ पे घर लिखना है, घर। फाइंड नेक्स्ट करना है। जैसे ही फाइंड नेक्स्ट करते हो तो ऑफिस वर्ड मिल गया, रिप्लेस करना है। फिर वापस यहाँ पे फाइंड नेक्स्ट नहीं करना, आपको सीधा ही रिप्लेस पे क्लिक करना है। फिर वापस रिप्लेस पे क्लिक करना है और ओके। अब इसकी फॉन्ट साइज आपको कितने करने के लिए बोले तो यहाँ पे फाइंड में जाना है और फाइंड एडवांस फाइंड में, और यहाँ पे आपको वापस क्या लिखना है, घर लिखना है और फाइंड नेक्स्ट करना है। घर जैसे ही मिला, साइज यहाँ से 22, वापस फाइंड नेक्स्ट, यहाँ पे साइज कितनी करनी है 22। इस तरीके से ही ये क्वेश्चन सॉल्व करना है, भले ही आपको 3 या 4 मिनट लगे। 22 और फाइंड नेक्स्ट। तो जितने भी घर है उसको आपको ध्यान रखना है, 22 साइज करनी है, ये ध्यान रखना है। Find next 22, find next 22, find next 22। Okay, complete. जितने हमने ऑफिस के साथ घर को रिप्लेस किया था और उसके अलावा जितने भी घर हैं उन सब की साइज आपको 22 करनी है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। फिर यहाँ पे प्रथम पैराग्राफ में हैंगिंग इंडेंट अप्लाई करना है, तो प्रथम पैराग्राफ को सेलेक्ट करना है यहाँ से, और फिर यहाँ पे हैंगिंग इंडेंट के लिए आपको ध्यान रखना है, पैराग्राफ ग्रुप में जाना है, यहाँ से स्पेशल ऑप्शन में हैंगिंग लेना है, और हैंगिंग में कितना बोला आपको यहाँ पे ध्यान रखना, कुछ नहीं कहा है तो कुछ नहीं, सीधा ही आपको ओके कर देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चौथे पैराग्राफ में ड्रॉप कैप ड्रॉप इंसर्ट करें, तो चौथा पैराग्राफ, ये चौथा पैराग्राफ सेलेक्ट करना है। इंसर्ट वाले ग्रुप के अंदर आपको ड्रॉप कैप और यहाँ पे ड्रॉप करना है, तो इस पे फर्स्ट पे क्लिक करके बाहर क्लिक कर देना है।
फिर क्या लिखा हुआ है, उपरोक्त पांचवें पैराग्राफ में जहां कहीं भी घर शब्द लिखा है उसे सबस्क्रिप्ट इफेक्ट प्रदान करना है। तो देखिए अब घर शब्द जहाँ कहीं पे भी लिखा हुआ है तो यहाँ फर्स्ट स्टार्टिंग में क्लिक, होम के अंदर गए, फाइंड एडवांस फाइंड, यहाँ से घर हमने पहले ऑलरेडी लिखा था, फाइंड नेक्स्ट। अब जितने भी है तो पहले देखिए फाइंड इन करके मेन डॉक्यूमेंट करो, जितने भी घर मिल रहे हैं एकदम ओके घर लिखा हुआ है, कोई अलग गलत नहीं है। तो फाइंड इन का ऑप्शन मिले तो यहाँ से करेंगे और यहाँ पे सबस्क्रिप्ट करना है या सुपर वो देखना है। यहाँ सबस्क्रिप्ट करने के लिए बोला, सबस्क्रिप्ट किया और इसको क्लोज कर देना है। नेक्स्ट, उपरोक्त पहले पैराग्राफ में हाईलाइट को रिमूव करना है। तो पहला पैराग्राफ हाईलाइट हो रखा है उसको सेलेक्ट करके हाईलाइट ऑप्शन में ही जाना है और यहाँ से नो कलर कर देना है, जिससे हाईलाइट रिमूव हो जाएगा। छठे पैराग्राफ की स्पेसिंग एक्सपेंडेड सेट करनी है। तो देखिए छठा पैराग्राफ, तो ये हो गया अपना तीसरा, चौथा और ये पांचवा और ये छठा। छठा पैराग्राफ फॉन्ट वाले ग्रुप के अंदर एडवांस फीचर्स और एडवांस फीचर्स में स्पेसिंग एक्सपेंडेड और सीधा ही ओके कर देना है। सेक्शन थ्री में सेवन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि उपरोक्त पेज के फुटर को रिमूव करना है। तो इसका मतलब ऑलरेडी फुटर लगा हुआ है ये। तो इस फुटर को रिमूव करने के लिए इंसर्ट में आपको फुटर वाले ग्रुप के अंदर ही जाना है और यहाँ से सीधा ही नीचे रिमूव फुटर दे रखा है, उस पर क्लिक कर देना है, क्वेश्चन एंड। नेक्स्ट क्वेश्चन, तीसरे पैराग्राफ की दूसरी लाइन को देखिए, तीसरे पैराग्राफ की दूसरी लाइन, तीसरा पैराग्राफ ये है, दूसरी लाइन को सेलेक्ट करना है और इसको आपको होम में जाके फॉन्ट वाले ग्रुप के अंदर आपको कौन सा इफेक्ट देना है, एम्बोज इफेक्ट और ओके कर देना है। उपरोक्त पैराग्राफ के अंत में थ्री रो और फोर कॉलम की टेबल इंसर्ट करनी है। पैराग्राफ के एंड में थ्री रो, इंसर्ट में गए टेबल, थ्री रो और फोर कॉलम क्लिक कर देना। तो ये one two three four column हो गए, थ्री रो हो गई, टेबल इंसर्ट हो गई। उपरोक्त टेबल के प्रथम रो का बैकग्राउंड रंग अपने अनुसार इंसर्ट करना है। तो प्रथम रो ये है, बैकग्राउंड कलर होम में जाएगा और यहाँ सेटिंग वाले ऑप्शन के अंदर यहाँ से आपको जो बैकग्राउंड कलर लेना है वो ले लेना है और बार क्लिक। नेक्स्ट, उपरोक्त टेबल के अंत में एक नई रो इंसर्ट करनी है। नई रो इंसर्ट करने के लिए टेबल के लास्ट में क्लिक करके एंटर दोगे तो नई रो इंसर्ट हो जाएगी। और दूसरी चीज़ आपको ध्यान रखनी है, टेबल का जो कंसेप्ट मैं बताऊंगा बाद में आपको ध्यान रखना है। लेआउट के ऑप्शन में से भी आप इंसर्ट बिलो करोगे तो ऑप्शन में से एक टेबल की नई रो इंसर्ट हो जाएगी, लेकिन यदि ऑप्शन ये नहीं मिलेगा तो आपको एंटर के साथ ही नई रो लेनी है। नेक्स्ट, पेज मार्जिन मॉडरेट सेट करना है। मार्जिन के लिए आपको design option sorry layout option में मार्जिन और यहाँ से आपको क्या लेना है, मॉडरेट लेना है, तो इस पर क्लिक करना है और ये अपना क्वेश्चन सॉल्व हो गया। तो दोस्तों ये थे टॉप ट्वेल्व अपने Efficiency के क्वेश्चन स्टेनो के लिए। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में बहुत ही जल्द। धन्यवाद।